उधारण 22 के का मान ग्यात किजिए जब दिये गए समीकरण निकाय के अनन्तता अनेखल होगे कोश्टक में के रिन 3 कोश्टक बन एक्स धन 3 वाई बराबर के के एक्स धन के वाई बराबर 12 हल समीकरण निकाय कोश्टक में के रिन 3 एक्स धन 3 वाई बराबर के यह हमारा पहला समीकरण है और दूसरा समीकरण है के एक्स धन के वाई बराबर 12 में यहां A1 का मान हम पहले समीकरण को A1 एक्स धन B1 वाई बराबर C1 से तुलना करने पर A1 का मान A1 बराबर के रिन 3 उसी तरह से B1 का मान बराबर के लज्य का मान बराबर के बराबर के रितु तरह से तरह से वाई बराबर के वाई C2 बराबर 12 इसको हमने A2X धन B2Y बराबर C2 से तुलना करके A2 बराबर K, B2 बराबर K और C2 बराबर 12 ग्याद किया क्योंकि समीकरन निकाए कि अनन्त अनेक हल है हल है अतहा हम जानते हैं कि समीकरन निकाए के अनन्त अनेक हल में इसका संबंद A1 बटा A2 बराबर B1 बटा B2 बराबर C1 बटा C2 से के लिए हम के बराबर B1 बटा B2 के लिए 3 बटा K बराबर C1 बटा C2 के लिए हम के बटा के बटा 12 लिखेंगे अब यहां पर के रिण 3 बटा के बराबर 3 बटा के यह हमारा समीकराण एक ले लिया हमने उसी तरह से 3 बटा के बराबर के बटा 12 यह हमने समीकराण 2 मान लिया पहले हमने के रिण 3 बटा के और 3 बटा के इसको छोड़ लिया इसको छोड़ दिया तो के रिण 3 बटा के बराबर 3 बटा के समी करण एक ले लिया फिर दूसरी इस्थिति में हमने पहले वाले संबंद को छोड़ दिया पहले वाले पार्ट छोड़ दिया तो पहला वाला भाग छोड़ दिया तो तीन बटा के बराबर के बटा बारा और उसी तरह से जब हम बीच वाले भाग को छोड़ देंगे तो हम में प्राप्थ होंगा के रिन 3 बटा के बराबर के बटा 12 के बटा 12 यह हमारा समीकरन 3 हो गया अब अगले प्रिश्ट में हम देखते हैं अब हम आगे देखते हैं पिछले भाग में हम ने देखा कि के रिण तीन बटा के बराबर तीन बटा के जिसे हमने समिकरण एक नाम दिया था उसी तरह से तीन बटा के बराबर के बटा बारा जिसे हमने समीकरण दो माना था और अंत में के रिण तीन बटा के बराबर के बटा बारा जिसे हमने समीकरण तीन माना था यहां तक हमने लिया था पहले समी करण में हम K-Rin 3 बटा K बराबर 3 बटा K में हर K दोनों पक्षों में को K को हम काट देते हैं तो हमें मिलेगा या K-Rin 3 बराबर 3 या K-Rin 3 का पक्षांतर करेंगे हम दाएं पक्ष में तो ये 3 का 3 और रिंड तीन का पक्षानतर में धन तीन हो जाएंगा ये और इस तरह से या के बराबर हमको मिला तीन और तीन छे ये हमारा पहला हल हुआ के का मान उसी तरह से समीकरण दो में हम देखते है यहां पर हम तीरिया गुणा करेंगे के को के से गुणा करेंगे तो के का वर्ग बराबर बारा को तीन से पढ़ना करेंगे तो अला तीरिया बराबर यहां का वर्ग लिकाह हटाएंगे और इसका पक्षानतर करेंगे तो यह दायंपक्ष में वर्ग मुल तैस्टिस बनेंगा और यह के बराबर धन billing छे आएंगा कूँकि जेह का व्र्ग भी छत्तिस होता है और रिन छे का वर्ग भी 36 होता है तो के के दो मान में लेंगे धन छे या रिन छे तो ये के का मान हमने समीकरन दो से ग्याद किया उसी तरह से हम समीकरन तीन को देखते हैं या समीकरन तीन में जब हम तीरियाक गुणा करेंगे तो के को के से गुणा करेंगे तो के का पराबर 12 को जब हम गुड़ा करेंगे तीर्यक गुड़ा करेंगे तो ये 12K और रिण 12 तिया 36 या K की हाथ 2 रिण 12 के पक्षांतर की हमने बायपक्ष में तो चिन बदलेंगा ये रिण 12 के और रिण 36 का जब हम पक्षांतर करेंगे दाय से बायपक्ष में तो धन 36 बराबर 0 या अब हम मध्य पद को तोड़ेंगे रिण 12 के को हम लिख सकते हैं के का वर्ग रहा और रिण 12 के को हम लिखेंगे रिण 6 के और रिण 6 के को हम जोड़ते हैं तो हमें रिण 12 के प्राप्त होता है और कहीं हम रिण 6 को रिण 6 से गुणा करेंगे तो 36 प्राप्त होता है जो कि हमारा यहां 36 जो है स्थिरांक है तो उसी तरह से फिर हमने रिण 12 के को रिण 6 के रिण 6 के लिखा और धन 36 का 36 बराबर 0 या अब यहां पे हम पहले दो पद में उभेनिष्ट के निकालेंगे तो के निकालने पर हमें कोष्टक में प्राप्त होंगा के रिण 6 और उसी तरह से हम अंतिम दो पद रिण 6 के धन 36 में से रिण 6 को भेनिष्ट निकालेंगे तो हमें कोष्टक के अंदर के और क्योंकि हम रिण निकाल चुके है और धन जो होता है रिण गुडित रिण होता है तो हम यहां रिण 6 लिखेंगे बराबर 0 या इस दो पद में के के रिण 6 ये पहला पद है और रिण 6 दूसरा पद जो है रिण 6 के रिण 6 फिर दोनों पदों में से रिण 6 को हमने उबहनीश निकाला तो दूसरे कोश्टक में के रिण 6 बचेंगा हमारा के रिण 6 बराबर 0 इस तरह से हमें या के रिण 6 बराबर 0 प्राप्त होता है या के बराबर पक्षांतर करने पर 6 प्राप्त होता है तो समीकरण 3 से हमें के बराबर 6 प्राप्त हुआ तो यहां पहले समीकरण से के बराबर 6 दूसरे समीकरण में के बराबर धन रिन 6 और तीसे समीकरण से हमें प्राप्त हुआ के बराबर 6 तो के का के का वही मान सत्य होगा जो सभी समी करणों को संतुष्ट करता है यहाँ छे ही तीनों समी करणों को संतुष्ट करता है इसलिए के कमान छे होगा या इस उधारन का हल है करता है वो घचा रट यहाँ यहाँ यहाँ